हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे आपका जो लास्ट टॉपिक हमने किया था आपका parallel plate capacitor और उसमें dielectric का इफेक्ट, साथ में हमने ब्रेकिंग पोटेंशियल देखा था आपका, तो उसके नोट्स आप लोगों का, ठीक है। तो ये कुछ है आप लोगों का कि parallel plate capacitor, तो आप इसको पॉज करके लिख सकते हैं, ओके, ठीक है। एंड then हमने देखा था dielectric का इफेक्ट। तो dielectric का इफेक्ट क्या था, था आपका, जैसे ही हम dielectric को प्लेस करते हैं, dielectric का मतलब होता है इंसुलेटर, तो होता क्या इंसुलेटर में जो प्लस और जो उनके एटम्स या जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं आप लोगों को, उनके जो प्लस और माइनस होते हैं वो शिफ्ट हो जाते हैं। जितना भी माइनस चार्ज होता है वो प्लस की तरफ को आना स्टार्ट कर देता है और प्लस वाला चार्ज माइनस की तरफ को, जिसकी वजह से अंदर भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो जाएगा प्लस से माइनस की तरफ को, इस साइड को, ठीक है। जो बाहर वाला इलेक्ट्रिक फील्ड है प्लस से माइनस वो इधर को है और अंदर भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो रखा है जो इधर को है। इसकी वैल्यू कम होगी क्योंकि ये मॉलिक्यूल्स बहुत छोटे छोटे होते हैं, इसकी वैल्यू क्या होगी आपकी, कम होगी आपका। तो ओवरऑल क्या हुआ देखो, बाहर, बाहर वाला इलेक्ट्रिक फील्ड और अंदर वाला इलेक्ट्रिक दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है ना, इस वजह से प्लेटों के बीच में, इन दोनों प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो टोटल थोड़ा कम हो जाएगा आपका, ठीक है। जिसकी वजह से अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो रखा है तो आपका पोटेंशियल भी कम हो जाएगा आपका, तो यही हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगा आपका तो इससे क्या हो जाएगा, वी भी कम हो जाएगा क्योंकि V is equal to E D R होता है, और जैसे ही पोटेंशियल कम होगा तो capacity बढ़ जाएगी आपका, ठीक है। तो ये याद रखना कि किसी भी parallel plate capacitor के बीच में ना अगर आप dielectric भर देते हो तो उससे उसकी capacity बढ़ जाती है, ठीक है। ये एंड लास्ट में आया था आपके पास dielectric स्ट्रेंथ वाला, तो ये है आपके पास dielectric strength and breaking potential, तो वो इसी टॉपिक से आगे बढ़ता है आपका। तो जैसे जैसे आप ये पोटेंशियल बढ़ाते हो ना, आप लोग का यहाँ पर प्लस चार्ज और माइनस चार्ज बढ़ाओगे, अगर आप बढ़ाते रहोगे तो क्या होगा, ये माइनस और प्लस के बीच की डिस्टेंस बढ़ते जाएगी ना, एक कंडीशन ऐसा आएगा कि ये टूट जाएगा, हो गया। और जिस टाइम ये दोनों प्लस माइनस टूट जाएँगे तो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हो जाएँगे, फ्री हो जाएँगे। तो नेगेटिव चार्ज फ्री हो गया, प्लस वाला चार्ज भी फ्री हो गया। तो इस टाइम इसको कंडक्टर की तरह बिहेव करता है, एकदम मेटल की तरह बिहेव करता है आपका। और इस टाइम अब ये जो आप लोगों का है ना, ये यहाँ पर अब ये जो है ये डिस्चार्ज होना स्टार्ट, जो capacitor है ना जो अभी तक चार्ज स्टोर कर रहा था, अब ये डिस्चार्ज होना स्टार्ट कर देगा। क्यों? क्योंकि माइनस चार्ज प्लस को न्यूट्रल करेगा, प्लस चार्ज माइनस को न्यूट्रल करेगा, तो जितना भी चार्ज स्टोर किया था वो खत्म होना स्टार्ट कर देता है आपका। तो जिस मिनिमम पोटेंशियल में ये काम होता है ना, उसी मिनिमम पोटेंशियल को हम बोलते हैं ब्रेकिंग पोटेंशियल, ठीक है। तो the minimum potential in which dielectric becomes conductor is known as आप लोगों का, या this minimum potential is called आपका ब्रेकिंग पोटेंशियल, ये याद रखना है। साथ ही में इस टाइम पर, जिस टाइम पर ये टूटेगा ना आपका लगा, करेक्ट जिस टाइम पर ये दोनों टूटने टूटेंगे आप लोगों का, उसी टाइम पर जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है ना, उसको बोला जाता है इस dielectric की स्ट्रेंथ, कि ये इतना झेल सकता है, इतना इलेक्ट्रिक फील्ड को झेल सकता है आपका, ठीक है। तो ये dielectric स्ट्रेंथ और breaking potential and dielectric strength के बीच में एक रिलेशन होती है आपका कि breaking potential is equal to dielectric strength multiply by thickness, इस dielectric की कितनी थिकनेस है, तो यही आपको याद रखना।